अस्सलाम वालेकुम आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं butter Scotch Cake बनाने की रेसिपी। और ये cake जो है हम बिल्कुल बेकरी स्टाईल केक आज हम बनाने वाले हैं। और ये cake का टेस्ट भी जो है वो बिल्कुल बेकरी स्टाइल ही है। तो चलिए देखते हैं कि cake बनाने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है। और आज हम ये cake जो है वो प्रीमिक्स से बनाएंगे। और ये cake जो है हम आज घर के एक नॉर्मल बर्तन में बनाएंगे। और ये देखिए, ये हमने चार इंच का एक छोटा सा बर्तन ले लिया है और इसको जो है हम ऑयल से अच्छी तरीके से जो है ग्रीस कर लेंगे। और ये देखिए हमने ग्रीस कर लिया है और यहाँ पे जो है हम अब थोड़ा सा जो है मैदा डस्ट करेंगे और मैदा डस्ट कर, करेंगे और एक्स्ट्रा मैदा जो होगा उसको हम निकाल देंगे। और एक परफेक्ट cake टिन या तो फिर बर्तन बहुत ज़रूरी है cake बनाने के लिए। और यहाँ पे जो है हमने एक छन्नी ले ली है और उसमें हमने एक कप वनीला प्रीमिक्स लिया है और अच्छी तरीके से जो है हम छान लेंगे। और छानने से जो है cake बहुत ही फ्लफ़ी बन के तैयार होता है और इसको अच्छे से जो है हम छान लेंगे। और छन्नी में जो है हमें कुछ भी छोड़ना नहीं है क्योंकि इसमें जो है सारा बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा ये सारी चीज़ें मिक्स होती हैं। तो अच्छे से छान के लेना है हमें। और अब हम जो है वन वन कप वनीला प्रीमिक्स के लिए वन टेबल स्पून ऑयल लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए जो है हम इसको मिक्स कर लेंगे। एक लिक्विड कंसिस्टेंसी रखना है। और ऑयल या तो फिर आप जो है इसमें घी भी डाल सकते हो, लेकिन ऑयल जो है वो ऑयल में कोई किसी तरह की स्मेल नहीं होनी चाहिए। ये हमने जो है इस तरीके से इसकी फ्लोइंग कंसिस्टेंसी बना ली है, देखिए। और अच्छे से मिक्स कर लेना है। और हमने जो है एक पैन को प्रीहीट करने के लिए रख दिया है। ये देखिए इस तरीके की कंसिस्टेंसी चाहिए इसकी।
और ये मिक्सचर जो है वो परफेक्ट कंसिस्टेंसी में ही होना चाहिए, ना ज़्यादा लिक्विड होना चाहिए और ना ही ज़्यादा सॉलिड फॉर्म में होना चाहिए। और क्योंकि लिक्विड अगर ये मिक्सचर हो गया तो जो हमारा cake है वो बेक होने में जो है वो टाइम लगेगा। और अगर ये हार्ड हो गया तो थोड़ा सा सॉलिड हमारा मिक्सचर हो गया तो cake जो है हमारा सॉफ्ट नहीं बनेगा।
इसके लिए हमने इसको एक परफेक्ट कंसिस्टेंसी में रखना है और इस तरीके से जो है इसको डाल देना है cake टिन में और बर्तन में। और इसको जो है हमने दो तीन बार अच्छे से टैप कर लेना है। अच्छे से टैप कर लेंगे हम। और यहाँ पे जो है हमने एक पैन को प्रीहीट करने के लिए रख दिया है। और हमने इसको 10 मिनट जो है प्रीहीट किया है। और ये देखिए 35 मिनट्स के बाद जो है हमारा cake अच्छी तरीके से बेक हो गया है। और यहाँ पे जो है हमने टू टेबल स्पून वाटर लिया है और हम इसमें जो है वन टेबल स्पून शुगर डाल देंगे और ये हमारा शुगर सिरप रेडी है। और अब हमने जो है यहाँ पर बटर स्कॉच रेडी कर लेना है, जिसके लिए हमने एक जो है एक प्लेट को ग्रीस कर लिया है घी से। और यहाँ पे हमने एक पैन में जो है लो फ्लेम पर हाफ़ कप शुगर डाल दिया है और शक्कर को जो है हमने अपने आप ही मेल्ट होने देना है, इसमें पानी वगैरह कुछ नहीं मिलाना है। और ये देखिए, दस मिनट के बाद जो है ये अपने आप ही मेल्ट होना शुरू हो जाएगी। और ये देखिए, ये लिक्विड कंसिस्टेंसी में आ गई है। और अब हमने यहाँ पे जो है बटर डाल देना है, ये सॉल्टेड बटर है। और यहाँ पे हमने जो है बटर डाल दिया है। अच्छे तरीके से जो है हमने इसे यहाँ पे मिक्स कर लेना है। और फ्लेम जो है हमें लो ही रखना है। हाई फ्लेम पे जो है ये जल जाएगा। और यहाँ पे हमने जो है सिर्फ़ आलमंड्स लिए हैं। आलमंड्स को जो है हमने इस तरीके से कट कर लिया है। और आप चाहो तो यहाँ पे पीनट्स या तो फिर दूसरी तरह के ड्राई फ्रूट्स भी ले सकते हो। हमने यहाँ पे जो है सिर्फ़ आलमंड्स को अच्छी तरीके से कट करके ले लिया है। और सिर्फ़ दो मिनट हमने लो फ्लेम पे इसे जो है इस तरीके से पका लेना है। और गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और यहाँ पे जो हमने प्लेट को ग्रीस कर लिया था घी से और गरम गरम ही हमें जो है ये मिक्सचर प्लेट में डाल देना है और इस तरीके से जो है हमने इसको अच्छी तरीके से फैला लेना है और गरम गरम में ही ये और गरम गरम में ही जो है ये अच्छी तरीके से फैल जाएगा। अगर ये थोड़ा सा ठंडा हो गया तो ये बिल्कुल भी जो है वो हार्ड हो जाता है। अगर ये ठंडा हो गया तो ये बहुत ही हार्ड हो जाता है तो फिर हम इसको जो है फैला नहीं सकते हैं तो हमने गरम गरम में ही इसको फैलाना है।
और यहाँ पे देखिए हमारा जो प्रलीन है वो सेट हो गया है। अब हमने जो है इसको नाइफ़ की मदद से जो है इसको हमने निकाल लेना है। और हमने जो है घी से ग्रीस कर लिया था प्लेट को तो ये आसानी से निकल जाएगा। इसीलिए हमने जो है प्लेट को जो है वो घी से ग्रीस कर लेना है। और ये देखिए हमारा प्रलीन जो है वो रेडी है। और अब हमने क्या करना है, सारा प्रलीन को जो है हमने क्रश कर लेना है। यहाँ पे हमने एक जो है बटर पेपर ले लिया है। बटर पेपर पे हमने सारा प्रलीन डाल देना है और इसको अच्छी तरीके से जो है क्रश कर लेना है।
और हमने क्या किया है, इसको अच्छे तरीके से फोल्ड करके जो है इसको बारीक बारीक हमने क्रश कर लिया है अच्छे से इसको। और ये देखिए यहाँ पे हमारा जो प्रलीन है, ये देखिए कैरामल क्रंच जो है हमारा वो रेडी हुआ है। ये देखिए इस तरीके से हमने कर लिया है इसको। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे जो है व्हिपिंग क्रीम को बीट कर लेना है अच्छे से। और यहाँ पे हमने सबसे पहले जो है एक बड़ा बाउल ले लिया है, उसमें हमने जो है बर्फ़ डाल दिया है, आइसिंग क्यूब्स डाल दिए हैं। और फिर हमने एक अलग से छोटा सा बर्तन लिया है जिसमें हमने वन कप व्हिपिंग क्रीम डाल दी है। और स्टिफ पिक्स आने तक जो है हमने इसे अच्छी तरीके से जो है बीट कर लेना है। और तकरीबन जो है यहाँ पे हमको दस से बारह मिनट लग जाएंगे व्हिपिंग क्रीम को बीट होने के लिए। और यहाँ पे जो है आप हैंड विस्क का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन हैंड विस्क जो है उसे टाइम ज़्यादा लगता है व्हिपिंग क्रीम को बीट होने में। और इलेक्ट्रिक बीटर से जो है ये काम बहुत ही आसानी से हो जाता है। और ये देखिए हमारी क्रीम जो है वो अच्छी तरीके से वीप हो गई है। और हम यहाँ पे जो है ट्रोपोलाइट का व्हिपिंग क्रीम यूज़ कर रहे हैं। और ये देखिए हमारी व्हिपिंग क्रीम जो है वो परफेक्टली बीट हो गई है, अच्छे से व्हिप हो गई है। और अब हमने यहाँ पे जो है बटर स्कॉच का इमल्शन मिला लेना है। इमल्शन में जो है कलर और फ्लेवर दोनों मौजूद होते हैं, तो इसके लिए यहाँ पे जो है हम येलो बटर स्कॉच का जो है इमल्शन मिला देंगे और अच्छे से जो है मिक्स कर लेना है इसे। और फिर से एक बार जो है हमने बीट कर लेना है ताकि पूरा जो क्रीम है वो कलर जो है वो मिक्स हो जाए। और हमने एक स्पैचुले की मदद से जो है पूरा क्रीम जो है वो मिक्स कर लेना है, ये देखिए इस तरीके से। और अब हमने इसको जो है फ्रीज़ थोड़ी देर के लिए फ्रीज़ कर देना है। और यहाँ पे जो है हमने थोड़ा सा व्हिपिंग क्रीम लेके जो है टर्निंग टेबल पे लगा दिया है। और ये देखिए अब हम जो है cake को डीमोल्ड करेंगे। ये देखिए cake हमारा कितना सॉफ्ट और स्पंजी बन के रेडी हुआ है। अब हमने जो है इसकी तीन लेयर्स कट कर लेनी है। आप चाहो तो दो लेयर्स भी कट कर सकते हो। और अब हमने जो है ये जो cake का एक्स्ट्रा वाला जो ये पार्ट है, ये एक्स्ट्रा वाला पार्ट हमने जो है कट करके निकाल लेना है।
और अब हमने जो है इसकी तीन लेयर्स कट कर लेनी है। ये देखिए, इस तरीके से हमने जो है इसके सारे अनइवन जो पार्ट्स है वो लेयर्स निकाल दिए हैं। और हमने एक थ्रेड लिया है, आप चाहो तो नाइफ़ की मदद से भी लेयरिंग जो है वो कट कर सकते हो, आ, लेकिन हमें जो है वो थ्रेड से कट करने में ही आसानी होती है, इसलिए हम थ्रेड से ही कट करते हैं। तो ये देखिए, हम जो है कितनी आसानी से लेयर्स हमारी कट हुई हैं और थ्रेड से जो है बहुत ही आसानी से लेयर्स कट होती हैं। ये देखिए, अब हमने जो है इसकी दूसरी लेयर भी कट कर लेनी है। और लेयरिंग जो है बहुत ही सावधानी से हमें कट करनी है, क्योंकि अगर थोड़ी सी भी लेयर ऊपर नीचे कट गई तो जब हम आइसिंग करेंगे तो जो लुक है केक का वो अच्छा नहीं आता है। इसके लिए लेयरिंग्स परफेक्ट कट होनी ज़रूरी है। यहाँ पे जो है अब हम शुगर सिरप लगा देंगे सबसे नीचे वाली लेयर पे। यहाँ पे हम जो है शुगर सिरप लगा देंगे, देखिए इस तरीके से। और शुगर सिरप जो है वो अच्छे से लगाना। और अब हम जो है एक पाइपिंग बैग में जो है हमने व्हिपिंग क्रीम को भर दिया था। यहाँ पे जो है हमने व्हिपिंग क्रीम लगा दिया है अच्छे से। और पाइपिंग बैग में व्हिपिंग क्रीम डाल के लगाने से जो है व्हिपिंग क्रीम इवनली सारी जगह जो है वो अच्छे से स्प्रेड होती है। अच्छी तरह से जो है व्हिपिंग क्रीम अच्छे से लग जाती है। और अब हमने जो ये प्रलीन रेडी किया है, ये प्रलीन डाल देंगे हम इस पर। और अब हमने जो है यहाँ पे ये बटर स्कॉच का जो है क्रश ले लिया है, बटर स्कॉच क्रश डाल देंगे हम। और ये इजीली जो है मार्केट में अवेलेबल है। और इसको जो है हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए इस तरीके से जो है हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। थोड़ा ही हमने यहाँ पे मिक्स करना है। अब हमने जो है इसकी दूसरी लेयर रखनी है। फिर से हम वही सारा प्रोसेस करेंगे। शुगर सिरप लगा देंगे यहाँ पे हम और अच्छे से हमने शुगर सिरप लगाना है, जिससे केक जो है हमारा बहुत ही सॉफ्ट बन के रेडी होता है। देखिए इस तरीके से हमने लगा दिया। फिर से हमने व्हिपिंग क्रीम लगा लेना है यहाँ पर। देखिए हमने जो है अच्छे से सारा व्हिपिंग क्रीम लगा दिया है।
और अच्छे से जो है हम यहाँ पे सारा व्हिपिंग क्रीम लगा देंगे। अब फिर से हमने जो ये प्रलीन रेडी किया है, ये प्रलीन डाल देंगे हम और butter scotch butter scotch crush डाल देंगे। और आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो। फिर से हमने जो है थर्ड वाली लेयर रख देनी है एक, फिर से हमने जो है लेयर रख देनी है और शुगर सिरप लगा देना है। व्हिपिंग क्रीम लगा देंगे हम। और जो है हमने अब चारों तरफ से भी जो है पूरे cake को जो है, पूरे cake को जो है क्रीम से कवर कर लेना है इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से जो है आहिस्ता आहिस्ता टर्निंग टेबल को जो है गोल गोल घुमाते हुए हमने जो है सारा क्रीम लगा देना है। और यहाँ देखिए अब हमने जो है इसकी क्रम कोटिंग कर लेनी है। क्रम इस तरीके से हमने क्रम कोटिंग कर लेनी है इसकी। और, और यहाँ पे देखिए हमने क्रम कोटिंग जो है कर ली है। अब हमने जो है ये टेबल को थोड़ा सा जो है क्लीन कर लेना है। और ये देखिए अब हमने जो है फिर से इसकी फ़ाइनल आइसिंग कर लेनी है। व्हिपिंग क्रीम हम डाल देंगे cake पे और इस तरीके से जो है हमने, और ये देखिए स्पैचुले की मदद से अगर हम करेंगे ना तो ये जो हमारा व्हिपिंग क्रीम है वो बहुत ही अच्छे से cake पे लग जाएगा। आइसिंग हमारी बहुत परफेक्ट होगी। और ये देखिए इस तरीके से जो है हम टर्न करते हुए पूरा जो है इवनली क्रीम को जो है अच्छे से लगा देंगे। और यहाँ पे हमने जो है एक कार्ड लिया है जिससे हम जो है क्रीम को जो है वो अच्छी तरीके से प्लेन कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। और आप किसी भी स्क्रैपर का भी यूज़ कर सकते हो। और फ्रेंड्स अगर इस वीडियो से आपको कोई भी अच्छी इन्फॉर्मेशन अगर आपको मिली है, यूज़फुल इन्फॉर्मेशन आपको अगर मिली है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और लाइक भी कीजिए। और हम आपके लिए जो है ऐसे ही नए नए वीडियोस लाते रहेंगे। और अब देखिए यहाँ पे जो है हमने सारा जो cake है वो अच्छे से प्लेन कर लिया है। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से जो है हम cake जो है वो प्लेन कर लिया है। यहाँ पे जो है हमने थोड़ी अलग सी डिज़ाइन बनाई है। अब हमने एक स्केल ले ली है। स्केल से जो है हमने चार पार्ट्स कर लेने हैं cake की। ये देखिए इस तरीके से हल्के हाथों से यहाँ पे हमने जो है स्टार नोज़ल ली है और इस तरीके से जो है हम इस पर फ्लावर्स बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से।
और बहुत ही आसानी से जो है ये डिज़ाइन आप भी बना सकते हो, क्योंकि बहुत ही इजी डिज़ाइन है ये। और हम जो है आपके लिए ऐसे ही आसान आसान केक की रेसिपीज़ लाएंगे, तो आप ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए और लाइक भी कीजिए। और ये देखिए इस तरीके से हमने जो है सारी डिज़ाइन बना लेनी है। और ये हमारा बटर स्कॉच का केक है, इसके लिए हमने सारा जो डेकोरेशन है वो येलो क्रीम से ही किया है। ये देखिए कितनी अच्छी हमारी जो है वो डिज़ाइन बन गई है। और ये बहुत इजी डिज़ाइन है जो आप आसानी से बना सकते हो। और ये केक भी जो है आप आसानी से घर पे बना सकते हो। ये देखिए हमने जो है सारा डिज़ाइन जो है इसका बना लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा जो है सेट होने के लिए 10 मिनट के लिए जो है हम फ्रिज में रख देंगे। और 10 मिनट के बाद अब हमने जो प्रलीन तैयार किया है वो सारा प्रलीन हमने जो है अच्छे से लगा देना है। और ये देखिए हमने सारा प्रलीन जो है वो अच्छे से लगा दिया है। और यहाँ पे भी जो है अब हम इसके टॉप पे भी जो है सारा प्रलीन डाल देंगे। ये देखिए इस तरीके से। और फ्रेंड्स देखिए हमने कितनी आसानी से जो है butter Scotch Cake घर पे ही बना लिया है। और वो भी कढ़ाई में हमने जो है ये केक बना लिया है कितनी आसानी से। और फ्रेंड्स आप लोग भी बना सकते हो, तो आप भी ज़रूर से ट्राई कीजिए। और बहुत ही सिंपल रेसिपी है ये। और बिना ओवन के जो है आप कढ़ाई में बहुत ही इजीली ये केक बना सकते हो।
और फ्रेंड्स आज का डेकोरेशन कैसा लगा है आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइए कि आज की केक की डिज़ाइन आपको कैसी लगी है, कमेंट में आप हमें ज़रूर बताइए।
और ये देखिए फ्रेंड्स हमने आपके साथ कितनी आसानी से जो है इजी डेकोरेशन जो है हमने आपके साथ शेयर की है। और यहाँ डेकोरेशन पूरा होने के बाद जो है हमने इसको दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था। और ये देखिए कितना सॉफ्ट और स्पंजी और बेकरी स्टाइल हमारा Butter Scotch Cake बन के रेडी हुआ है। और हमने इसे घर में बनाया है तो ये बहुत ही हेल्दी तरीके से हमने यहाँ पे ये केक बनाया है। और चलिए अब हम इसको जो है कट करते हैं। और घर में बनाने से जो है बहुत ही हेल्दी और डिलीशियस केक बन के जो है ये रेडी होता है। और ये देखिए बिल्कुल ये बेकरी स्टाइल केक लग रहा है। और देखिए अब हम इसको कट करते हैं।
और ये दिखने में जितना टेस्टी और डिलीशियस लग रहा है ना फ्रेंड्स, खाने में भी उतना ही यम्मी इसका टेस्ट है। और बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस केक हमारा जो है वो बन के रेडी हुआ है। और ये देखिए कितना सॉफ्ट और स्पंजी हमारा केक बन के रेडी हुआ है। और और फ्रेंड्स, आपको ये केक का डेकोरेशन कैसे लगा मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए। और ये देखिए हमारा केक जो है बिल्कुल बेकरी स्टाइल केक, सॉफ्ट और स्पंजी केक हमारा बन के रेडी है। Thanks for watching.